परिवर्तित किया गया है जैसा कि आप देख करके feel कर सकते हैं लेकिन असली enjoy आप तब कर पाएंगे जब आप इस पे work करेंगे क्योंकि इसमें काम करना पहले के version से काफी easy, interactive और helpful बनाया गया है इसमें सामान तो पर वही main चार window ही है ये preview window है, ये bin window है, ये timeline window है और ये आपकी palette window है ये चार window ही मखी रूप से previous version में भी थी और इस version में भी है और जैसा कि आपको पछले version में आपको जानकारी होगी कि इसको भी preview window है इसको हम दो रूप से use कर सकते हैं एक single monitor की तरीके से, dwell monitor की तरफ से जैसे हम को view में जाते हैं तो यहाँ पर एक तो है single mode and dwell mode यदि हम dwell mode पर काम करेंगे तो यहाँ पर यह player area recorder अलग-अलग दिखाई पढ़ने लगते हैं इसे हम dwell mode बोलते हैं यदि हम यहाँ पर इसको single mode में use करते हैं तो यह के वर एक ही preview monitor as a player और as a recorder दोनों तरीके से काम करता है आप सेक्ता पढ़ने पर उनको हम प्रियोग करते हैं player में भी और timeline पर भी और इस window में आपको कई सारे उपर tools दिखाई पढ़ते हैं इन tools का प्रियोग करके हम editing के बहुत सारे महत्पूर्ण कारें को अंजाम देते हैं और इसके नीचे साइड में भी आप जब देखेंगे यहाँ पर भी कई सारे टैब दिखाई पढ़ते हैं जैसा कि पहले वर्जन में भी था bin है, effect है, sequence marker and source browser भी है इसके अतरिक्त यदि हम timeline window पर जाते हैं तो timeline window पर यही एक ऐसी window है जहाँ पर name रूप से video rating का कार किया जाता है इसके अपर पार्ट में भी देखेंगे आपको कई सारे tools दिखाई पढ़ रहे हैं जैसा कि पहले के वर्जन में भी था हम आपको इसके बारे में अभी आने वाले tutorial में बताएंगे किस tools का क्या कार है preview monitor में भी पहले की तरह नीचे आपको play करने के लिए marking करने के लिए या trim करने के लिए कई सारे options दिखाई पढ़ रहे हैं यहाँ पर आपके look के उसकी clip की duration से संबंदित 10 quotes उगरा भी उपलब्ध हैं इसके look and feel में आप सभी window को आप अलग अलग भी कर सकते हैं जैसा कि पहले versions में होता था आप उपर menu bar पे click करके इसको आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं किसी window को बड़ा छोटा करने के लिए आप बड़ा छोटा कर सकते हैं दो या तीन इसे center में रख करके आप किसी भी window को अपने हिसाब से इसको manage कर सकते हैं किसी window को छोटा बड़ा किया जा सकता है यदि अपको किसी area वे कहीं पर इनको आपको अलग तरीके मैनEZ करना है तो आपंग तरीके से manage कर सकते हैं इनको अलग रख करके इसको हम ऊपर रख लेते हैं तो मतलब कहने का मतलब यह पहली की तरीके से यह आज भी बहुत ही इंट्रेक्टिव और बहुत ही कस्टमाइज करने वाला साफडियर है इसको आपने अश्रेक्ता अंसार कस्टमाइज कर सकते हैं इस तरीके साफ इसको परवर्थित करके आप इसको यूज कर सकते हैं विंड नहीं टिटूरियल से हम आपको परचित करा पाएं थैंक यू फार वाचिंग